हेलो एवरीवन, मेरा नाम है मोहिंदर और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel educational study IQ. Friends, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे विश्व के भूगोल के 20 महत्वपूर्ण प्रश्न। हमारा पहला प्रश्न है, पृथ्वी के सबसे निकट कौन सा तारा है? चार ऑप्शन हैं, ध्रुव तारा, सूर्य, डॉग स्टार, सीरियस। तो फ्रेंड्स, इसका जो ऑप्शन बी है वो सही हो जाएगा, सूर्य। पृथ्वी के सबसे निकट जो तारा है वो है सूर्य, और जो पृथ्वी है इसी सौरमंडल का हिस्सा है और सूर्य का चक्कर लगाती है। यूँ कहें तो जो सूर्य है सौरमंडल का पिता है। हमारा अगला प्रश्न है, पृथ्वी निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सूर्य से सबसे दूर है? शनि, बृहस्पति, वरुण, अरुण। तो फ्रेंड्स, ये चार ऑप्शन है आपके सामने, जिसमें सी ऑप्शन सही हो जाएगा, वरुण। जो वरुण ग्रह है वो पृथ्वी से सबसे अधिक दूरी पर है और ये ग्रह हल्का पीला दिखाई देता है। फ्रेंड्स, जो ग्रह हैं वो कुछ इस प्रकार से हैं: बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण तथा वरुण। हमारा अगला प्रश्न है, ब्रह्मांड में सबसे प्रचुर तत्व कौन सा है? तो फ्रेंड्स, ब्रह्मांड में सबसे प्रचुर तत्व कौन सा है? तो सोना, ऑक्सीजन, कार्बन, हाइड्रोजन। तो फ्रेंड्स, हाइड्रोजन ब्रह्मांड में सबसे अधिक प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। ये कैसे पाया जाता है? क्योंकि हमारे सौरमंडल के अलावा या हमारे वायुमंडल में भी सबसे ज़्यादा हाइड्रोजन पाई जाती है। और इसके अलावा जो ब्रह्मांड है, जो पूरा ब्रह्मांड है, उसमें जितने भी ग्रह हैं, तारे हैं, उनमें सबसे अधिक हाइड्रोजन गैस का सम्मिश्रण है। और इसके अलावा जो दूसरे नंबर का तत्व आता है ब्रह्मांड में वो है हीलियम का। हीलियम दूसरे नंबर पर सबसे अधिक ब्रह्मांड में तत्व पाया जाता है। हमारा अगला प्रश्न है, आकाश गंगा मंदाकिनी सबसे पहले किसने देखी थी? गैलीलियो ने, मार्टिन शिमिट ने, मार्कोनी ने, न्यूटन ने। तो फ्रेंड्स, ये देखी थी सबसे पहले गैलीलियो ने। फ्रेंड्स, आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूँ कि जो ब्रह्मांड में अनुमानतः एक हज़ार अरब गैलेक्सीज हैं और हमारी आकाशगंगा भी उसमें से एक है। सर्वप्रथम फ्रेंड्स, टेलीस्कोप की सहायता से 1610 में गैलीलियो ने गैलेक्सी को देखा था और 2005 में स्पिट्जर स्पेनिश टेलीस्कोप ने आकाशगंगा के आकार के बारे में पूर्ण धाराओं एवं विभ्रम विपरीत इस बात को स्पष्ट किया था कि आकाशगंगा दंड सर्जित सर्पिलाकार है।
हमारा अगला प्रश्न है, जियोग्राफी शब्द किसने निर्मित किया था? तो फ्रेंड्स, टॉलमी ने, इराटोस्थनीज ने, हिकेटियस ने, हेरोडोटस ने। तो फ्रेंड्स, ये एक आसान सा क्वेश्चन है। ये जो जियोग्राफी शब्द है इसको निर्मित किया था इराटोस्थनीज ने। इनका जन्म, जो इराटोस्थनीज थे, इनका जन्म लीबिया में हुआ था, जो कि दो सौ छत्तीस ईसा पूर्व माना जाता है। हमारा अगला प्रश्न है, सूर्य, चंद्र तथा वे सभी वस्तुएँ जो रात के समय आकाश में चमकती हैं डैश कहलाती हैं। तारा, उपग्रह, खगोलीय पिंड, आकाश गंगा। तो फ्रेंड्स, ये कहलाती हैं, ऑप्शन सी सही हो जाएगा आपका। ऑप्शन सी जो है वो है खगोलीय पिंड। सूर्य, चंद्रमा तथा वे सभी वस्तुएँ जो रात के समय आकाश में चमकती हुई दिखाई देती हैं वो खगोलीय पिंड कहलाते हैं फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सौर परिवार से संबंधित नहीं है? तो फ्रेंड्स, चार ऑप्शन है आपके सामने, क्षुद्र ग्रह, धूमकेतु ग्रह, निहारिका। तो ये है फ्रेंड्स डी, निहारिका। ये सौर परिवार से संबंधित नहीं है। इसके अलावा क्षुद्र ग्रह, धूमकेतु ग्रह, ये सब सौर परिवार का एक हिस्सा हैं। हमारा अगला प्रश्न है, पल्सर होते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। चार ऑप्शन हैं, पृथ्वी की ओर जा रहे तारे, पृथ्वी से दूर जा रहे तारे, तेजी से घूमने वाले तारे, उच्च तापमान वाले तारे। तो पल्सर है फ्रेंड्स, ऑप्शन डी सही, सी सही हो जा, जाएगा, तेजी से घूमने वाले तारे। पल्सर एक उच्च उच्च चुंबकीय घूर्णन करने वाला न्यूट्रॉन तारा होता है फ्रेंड्स। ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक विकिरण की बीम उत्सर्जित करता है। तेजी से घूमने के कारण इसका नाम पल्सर है। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित से कौन सी अभिक्रिया सूर्य से विकिरित होने वाली ऊर्जा का मुख्य कारण है? चार ऑप्शन हैं, नाभिकीय विखंडन, नाभिकीय विलयन, रासायनिक अभिक्रिया, विसरण अभिक्रिया। तो फ्रेंड्स ये है ऑप्शन बी सही हो जाएगा, नाभिकीय विलयन। हमारा अगला प्रश्न है, पृथ्वी सूर्य से अपनी अधिकतम दूरी पर होती है। तो पृथ्वी सूर्य से अधिकतम दूरी पर कब होती है? तो 30 जनवरी, 22 दिसंबर को, 22 सितंबर को, 4 जुलाई को। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, 4 जुलाई को जो पृथ्वी है वो सूर्य से अधिकतम दूरी पर होती है।
और इसके अलावा फ्रेंड्स चार जुलाई को जो सूर्य से अधिकतम दूरी पर होती है, जबकि जो तीन जनवरी है पृथ्वी की न्यूनतम दूरी होती है सूर्य से। ये बात याद रखनी है अपने कि तीन जनवरी को जो पृथ्वी है सूर्य से सबसे नज़दीक होती है। <clears throat> हमारा अगला प्रश्न है, किस दिन पृथ्वी सूर्य से सबसे निकट होती है? तेईस सितंबर, तीन जनवरी, चार जुलाई, इक्कीस मार्च। तो मैंने फ्रेंड्स ऊपर भी बताया आपको कि जो तीन जनवरी है उस दिन पृथ्वी सूर्य के सबसे निकट होती है और चार जुलाई को सबसे अधिकतम दूरी पर। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विशालतम ग्रह है? तो फ्रेंड्स ये एक यूनिवर्सल क्वेश्चन है, बृहस्पति, शुक्र, शनि, यूरेनस। तो ये है बृहस्पति। हमारा अगला प्रश्न है, सौर परिवार का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? पृथ्वी, मंगल, शनि, बृहस्पति। तो सबको ज्ञात होगा बृहस्पति सौर परिवार का सबसे बड़ा ग्रह है। हमारा अगला प्रश्न है, इनमें से कौन पृथ्वी के आकार की तुलना में छोटे ग्रह हैं? अरुण और मंगल, वरुण और शुक्र, शुक्र और मंगल, वरुण और मंगल। तो फ्रेंड्स ये जो क्वेश्चन है काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, शुक्र और मंगल। हमारा अगला प्रश्न है, सौर मंडल के चार सबसे विशाल ग्रह अवर, अवरोही क्रम में हैं। बृहस्पति, बुध, शनि और यूरेनस, बुध, बृहस्पति, शनि और नेपच्यून, बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून, बृहस्पति, बुध, शनि और नेपच्यून। तो फ्रेंड्स इसका जो सही ऑप्शन है वो होगा ऑप्शन सी, बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून। ये विशालतम ग्रह हैं सौर परिवार के। हमारा लास्ट और अंतिम प्रश्न है, बुध ग्रह के उपग्रहों की संख्या कितनी है? जीरो, एक, दो, सोलह। तो फ्रेंड्स जो बुध ग्रह है इसका जो उपग्रह है वो जीरो है। इसके अलावा जो शुक्र ग्रह है फ्रेंड्स उसके भी जीरो उप उपग्रह हैं। इस और जो बाकी बचे हुए ग्रह हैं उन सभी के पास अपने अपने उपग्रह हैं। सबसे ज़्यादा उपग्रह बृहस्पति के पास है और उसके बाद शनि के पास हैं। तो फ्रेंड्स ये था आज का हमारा वीडियो। अगले वीडियो में हम और दस महत्वपूर्ण प्रश्न लेके आएँगे विश्व के भूगोल के। तो अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हो तो educational study I Q group YouTube channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियो को अपने फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी को इसका फ़ायदा हो सके। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।